सो हलो मेलकम गाईज काफी जादा टाइम के बाद फिर से आपका एक और इसी अच्छी वीडियो के अंदर आपका स्वागत है दोस्तों आज की वीडियो के अंदर में आपको बताने वाला हूं कि इसी फिकर कितने टाइप से होते हैं मतलब कि आपको बहुत सारे लाइव एक्जाम्पल लाकर मैं दिखाऊंगा है यारा कि इकटा करके लाया हूं सारे आपको दिखाऊंगा लेकिन अपना में टोपिक वीडियो का क्या है वूफर और स्पीकर इन दोनों के बीच में क्या डि वो आज आपको इस वीडियो के अंदर में बताने वाला हूं दोस्तो अगर आप मुझे नहीं जानते हो तो मेरा नाम है चिराग आप देख रहे हैं डीजे गुरु चिराग यूटूब चैनल जो सब्सक्राइब करना है क्यों ऐसी वीडियो अपन लाते रहते हैं दो या तीन चैनल से वीडियो मिलती रहेगी ऐसा कभी भी आपका नौलेजिवर लॉस नहीं होगा दोस्तों वीडियो को मैं शुरू करते हैं आज करते हैं आपको मैं अच्छे का से टाइप दिखाने वाला हूं चार-पांच स्पीकर में निकटा कर रहे हैं सारे स्पीकर हैं लेकिन अ तो आपको मैं एक-एक करके दिखाता हूं यह देख सकते हैं जैसा कि मैंने पिछली वीडियो में बताया का यह कुछ स्पीकर है ठीक है वूफर डिजाइन में है इसके बारे मैं बात में डीटेल्स में बताऊंगा और ज्यादा डीटी चाहिए तो मैंने वीडियो बना जाएगा जो जेक से होता है कि मतलब कनेक्शन पूरे पर्फेक्टली होता है यहां पर कई भी आपको कह सकते हैं कि लिकेज लिकेज का मतलब यह कि कही पर भी वायर को मतलब बॉड़ी वगिरा में टच नहीं होता है ठीक है तो दोस्तों इसमें यह चीज बहुत ज्यादा पर रखने के वाइथी कि मतलब आपको शॉड़ सर्कृट का बहुत ज्यादा ध्यान रखना होता है तो एक तैप तो यह होगा आपका इसपी कत्ती कि ऐसे में पास यह दो रख्या हूं है यह जेक सकते हैं ग्रिल के साथ है एक बिना ग्रिल के साथ है ग्रिल वाला भी आप कितने वोट का इसपी कर आप यह दोन डेख लीजिए आप और आपको मैं दिखाता हूं आप है की अज़िकर को तो इसको सुखाय दूप में और आप फेडिक डाल दी उपर तो इसका कौन का मुवमेंट बिल्कुल बंद हो गया यानि कि बहुत अच्छा paper ट्वीटर यह बन गया है पीछ से यह बहुत αच्हा paper ट्वीटर की तरहan वर्क कर रहा है दौस्तों एक और एक और यह पेडिके से कारी। यह देख सकते हैं यह अपने टीवी में यूल होते है बेसिकल क्योंकि यह अच्छी आवायद निकालते हैं क्वालिटी ज्यादा यह इच्छी होती है इनकी लेकिन यह मतलब कम जगे में भी अच्छा परफॉम करें यह से इनको डिजाइन किया जाता है दोस्तों यह भी स्प यह अब एक और दिखाएं जाता हूं चलो यह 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 भी स्पिकर है ठीक है हां तो इतने सारे स्पिकर्स हैं तो अब कैसे पता करें हमारे लिए कौन सा अच्छा है तो मैंने इस दिखाईन को देखके आपको टेंसल लेने की ज़रूत नहीं है मैं बताओंगा कौन सा आपक देखने को मिलेगी यानि आगे बढ़ते जाओए होगे तो आपको बहुत जादा चीजह असी देखने को मिलेगी जोंकि आप पहली बार देखोगे लेकिन आपको सोचने कहीं जरूत नहीं है बसक That you can do अगर मैं आपको ऐसे लाइक दिखाने लगिया तो आपको कुछ समध में नहीं आने वाला है देखो दोस्तों अगर आपको अच्छा बेस सही है कार के अंदर पहली बात कार की बात करते हैं लोगों को उसी के लिए जरूत होती है या फिर घर के लिए तो करें दिखर अगर में यही रहती है इसके अंदर पर पर त्वीटर सेट होता है यह होता है इसके बात-वारा बात करेंगे यह व्या आप कार में है यूज कर सकते हो लेकिन यह थोड़े से कोश्च्छी आते हैं दोस्तों वूफर स्पिक बेस्ट हएगा आपके लिए वूफर speaker step का होता है ठीक है यह वोफर speaker होता है आपके लिए अब दोस्तों सबसे पहले आपको देख के समझना चाहिए कि अब आपको आपको कभी तो अच्छीु क्या क् नहीं होता है दोस्तों वोफर speaker आफका वह ओता मिघ mental देन नहीं मिल पाईगी क्योंकि स्पीकर आपको केवल आवाज और ट्रेबल ही निकाल के दे पाएगा आपको बैस नहीं मिलेगा अगर आप सोचते हो क्यार मैं केवल वूफर ले ले लेता हूं यानि कि चार गेट है कार के चारों पर एक वूफर डाल देता हूं आट इंच का तो दोस्तो आपको काम भी नहीं होगा क्यों कि आपको चाहिए कि ट्रेबल क्योंकि ट्रेबल जाज से आप अगर वूफर की क्वांटिटीस बढ़ाते हो तो दोस्तों आपको बैस इंक्रीज देखने क को मिलेगी लेकिन आपका ट्रेबल जो है वो कम हो जाएगा यानि कि तीखी आवाज चन चन वाली आवाज है दब जाएगी उसके लिए फिर आपको ट्यूटर से हाड ही है लेकिन इसमें यह ट्यूब देखने को बिल्दी तो अदर भी कब दब पाएगा और अंदर और उपर कम दबेगा और उठेगा तो यह क्या करेगा ज्यादा बेस प्रडूस नहीं कर पाएगा लेकिन अगर यह इसमें आफ़ ट्यूब दे रहे के और तो थोड़ी औ हो गया ठीक है पहला डिफ्रेंसी यह होता है वूफर के लिए और अगर वूफर यूज करते हो तो आपको मैगनेट अच्छी लेनी है यह फिर आप मैगनेट को अच्छा लेगों तो ही आपका यह वूफर सक्षेज़ वरना कोई मतलब नहीं है आपका फूल आवाज करने पर फटेगा मेरा इस्पीकर कभी भी फूल आवाज पर फटता नहीं क्योंकि उसका रिजन है मैंने इतनी बड़ी मैगनेट इसके लिए सेलेक्ट कर रखी है ज्यादा बड़ा नहीं इसकी डिजाइन चेंच की है लेकिन इतनी बड़ी मैगनेट लिए जिसके उसे कावी ज नहीं हो रहा है ठीक है ना यह स्पीकर का डिजाइन है कौन बिल्कुल ना के वराबर उपर निचे हो रहा है तो अभी क्या काम करेगा यह ओनली ट्रेबल और स्पीकर की आवाज जो क्यों मैंने बोला था वही प्रोडूस करेगा यह आपको कैवल यहां से वोकल्स मिलेंग और हाई ट्रेबल मिलेगा तो यह बात यहां पर प्रूव कर रहा हूं है क्योंकि यह इसका कौन बिल्कुल नहीं ले वाला तो यह अपने को वोकल्स और ट्रेबल ही निकालके दे पाएगा तो दोस्तों क्या आप इसको कार में यूज करके आपकी क्वालिटी को मतलब आपको समझ में आ गया होगा दुछी बात थोड़ा बहुत यह बी ग्लियर हो गया होगा कि यार्ड इस्पीकर में और यह वूफर में ठीक है दोनों में क्या डिफ्रेंस होता है अब यह तो सारा समझ में आ गया एक चीज मैं बताता हूं जो कि बहुत कम जोने नोटिस करत हूं कि यह फर्स्ट वाला जाख सकता है हूं कि सेकंड कि इनको मैं से जोड़ रहा हूं एक के उपर एक बेखें तो यह काफी मुश्किल से आपस में मतलब इसका सेंटर से सेंटर तो टच हो ही नहीं रहा है ठीक है ना क्यूंकि यह दोनों वूफर अपने हिसाब से एलाइ कभी दिक कौन को ज्यादा टाइडली नहीं पकरना चाहिए हो सकते जितना इनको मेगनेट से ही पकरना चाहिए दोस्तों यह काफी ज्यादा टाइटली यहां से तो यह चिपक जाएंगे लेकिन पीछे से कभी भी एलाइन नहीं हो रहे क्योंकि इनका खुद का कुछ बनाय करने चाहिए अब आपका डिफ्रेंस वैसे वैनली क्लियर हो गया होगा एक बार फिर रिपीट कर दता हूं क्या-क्या ध्यान लखना है पहली बात वूफर क्या होता है वह समझाता हूं ठीक है पहला वूफर क्या होता है वूफर के अंदर आपको एक तो कौन जो है उसका मुवurgent फिम देखने मिलेगा और कऊंकी बड़ी होगी तोटी के साथ olduğunu ज्यादा Bruce हो जटा मुव्मेंट होगा तो ज्याधा ऐर को flow करेगा यहां ज्यादा ऐर को pump करेगा ज्यादा एर को pump करने करेंगे से वह काभी ज्यादा अच्छी आवाज निकालेगा यहां पर एक फेक्टर पुर आता है कोईल का अगर आपके वूफर के अंदर कोईल की size चोटी है तो भूल के भी आपका कभी भी वूफर नहीं निकालेबा अब चलते चीज चाहिए ऐक चीज इचा बहुत अच्छा देखने को मिलेगा लेकिन अगर आप वूफर लूँगा और एक सबूफर लूँगा तो भाई वाई वाई एक टीटर की जिगत दो टीटर लेना क्योंकि वूफर और शबूफर दोनों बैसे निकाल लेंगे तो वह मिड को दबादेंगे ठीक यह को समझ में आगया स्बिकर का काम समझ में आंहिए ख़या होगा द